Hello and welcome back! अगर आप Hero Company का सौसी में कोई मोटसाइकर खरदने के लिए सौच रहूँगे ऐसे में Hero Paisan Plus आपकी पसंद बन सकती है या आपी Hero Company का H.I.B. Lux भी आपकी पसंद बन सकती है ऐसे में दोनों में कितना डिफ्रेंस है दोनों के price में कितना difference है, features कमकों से मिल जाते है, mileage कितना देती है, सारी जनकारी आपको इस वीडियो में आपको देने वाले हैं, तो अगर आप hero company का H.I.B. Lux, और hero company का जो पैसन प्लस आता है, इसके भी इसमें confused है, कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा आपकी budget range के अंतर आ जाएगे, तो इस वीडियो देखने बाद सारी confusion आपकी दूरो जाएगी, price वीडियो में detail बात करते हैं, लेकिन अगर आप video company का कोई भी बाइक या पे scooter ख़दे के लिए सोच रहोंगे, इससे पहले basic points से start करेंगे, इनकी designing और color option से, यहाँ पर आप देखेंगे, तो HF Deluxe में आपको काफी सारे color option मिल जाते हैं, इसमें आपको all black का भी option मिल जाता है, लेकिन अगर आप person plus देते हैं, इसमें आपको किवल चार color option मिलता है, तो यह आपको color में difference देखने के मिल जाएगा, बाकि जो look or designing है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो HF Deluxe है, इसका front से head देख सकते हैं, हेड में आपको, जो काउल है, थोड़ा सा छोटी सा इसके मिलेगा, hero का यहाँ पर 3D में logo दिया गया है, hello zone headlamp setup मिल जाता है, बाकि यहाँ पर ऐसे कुछ chrome की bezel से मिल जाते हैं, और indicator आइड देख सकते हैं, कुछ basic सा मिल जाता है, flexible नहीं है, front kafender आपको glossiveness के साथ मिल जाएगा, बाकि इस color में देखेंगे, तो silver color की आपको allowables मिल जाती है, वहीं दूसरे side fashion plus देखते हैं, तो इसका head की design देख सकते हैं, head की उपर इसमें भी आपको 3D में logo मिल जाता है, लेकिन जो इसका head काउल है, थोड़ा सा बड़ा दिया गया है, जिसके वएसे जो इसका headlame है, थोड़ा सा बड़ा लगता है, और इसमें भी आपको hellosan headlame setup देखने की मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, लेक साथ मिल जाती है, यहाँ पर reflectors दिये गया है, और इस side base में आपको reflectors देखने की मिल जाता है, जो कि इसके भी दूसरे side यहाँ पर reflectors दिया गया है, तो overall जो front का look है, वो यहाँ पर एक बार देख सकते हैं, थोड़ा से छोटे size में headlame मिलता है, थोड़ा से बड़े size में headl प्लॉस का sticker लगा हुआ है, पीछ एक साइड भी आपको इसी graphics देखने की मिल जाती है, जो इसकी seat की जाने है, वो दे सकते हैं, पीछे इसमें gravel भी दिया गया है, बाकी नीचे एक साइड engine दे सकते हैं, ब्लेक दिया गया है, यहाँ पर leg guard आपको मिल जागा black color के साथ, और यहाँ पर graphics देख सकते हैं, और नीचे जो engine दिया गया है, वो आपको यहाँ पर silver और black color के साथ देखने की मिल जाएगा, बाकी जो इसका brake pedal से same मिल जाता है, बाकी जो इसका brake pedal से same मिल जाता है, ख्रोम के exhaust system में भी दिया गया है, साइड मे एचा बिलक्स की graphics मिल जाती है, ल overall जो look design है वो देख सकते हैं, अगर आपको थोड़ से बड़े साइज की चाहिए, तो पैसन प्लस में जा सकते हैं, थोड़ से छोटे साइज में आपको HF Deluxe मिल जाती है, तो designing में आपको यहाँ पर difference देखने की मिल जाएगा इन दोनों में, तो दोनों के जो designing है वो यहाँ आपको देख सकते हैं, बाकि इसके engine के अगर बात करें तो engine में दोनों में similar, same engine का इस्तमाल किया गया है, अगर आप पैसन प्लस देते हैं, यहाँ पी HF Deluxe देते हैं, दोनों में 97.2 cc का single sender, four stock, fuel ignition engine दिया गया है, जो की 8.02 ps का power और 8.05 mm का charging करता है, यहाँ पर यहाँ पर कोई भी difference देखनी को नहीं मिलेगा, बाकि suspension के बात करें तो इसके front में आपको यहाँ पर telescopic suspension मिल जाएगा, और इसमें भी front में telescopic दिया गया है, लेकिन rear में अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको hydraulic two adjustable suspension मिलता है, और इसमें twin suffer suspension दिया गया है, तो suspension में आपको थोड़ा से आपको difference देखने को मिल जाती है, बाकि यहाँ पर tire size के जिए बात करें, तो tire size भी बिल्कुल से हमाई, इसके front में आपको 80 by 100 का 18 inch, और इसके rear में भी 80 by 100 का 18 inch के tubelage style मिल जाता है, और इसमें भी 80 by 100 का 18 inch, front और rear दोने में आपको tubelage style मिल जाएगा, तो tire size में आपको आपको डिलक्स देते हैं तो इसमें भी आपको 130 mm का drum brake मिल जाता है फ्रंट और रियर में यह भी डिस्क ब्रेक के साथ नहीं आती है तो टायर साइस ब्रेकिन सिस्टम यहाँ पर कोई डिफ्रेंस नहीं है फीचर के गर बात करें तो इसमें आपको integrated braking system मिल जाता है और इसमें भी integrated braking system दिए अगया है एक brake लगाने से दोनगा पर करें यह दिखेंगे तो यहाँ पर आपको basic सा analog meter console मिल जाएगा जहांपे आपको यहांपे speed की जन करें मिल जाती है, odometer और fuel की जन करें दी गई है बाकि यहांपे indicator light, engine check light और headlamp, high beam light और आपको यहांपे side extent का भी indicator यहांपे देखने को मिल जाएगा तो यह feature साब को इसमें आपको मिल जाती है तो basic सा analog meter यहांपे दिया गया है और इसके जो handle bars की designing है वह यहांपे आप देख सकते हैं वह दूसरे side अगर आप passion plus लेते हैं तो इसमें आपको digital analog meter console देखने को मिल जाएगा जहांपे आपको काफी सारे information मिल जाती है यहांपे speed, trip, order meter, fuel यह सारे जनकाई देखने को मिल जाती है toggle button यहांपे दिया गया है जहांसे आप trip देख सकते हैं और इसके जो handle bars के लिए जाने है वह देख सकते हैं तो meter console में आपको यहांपे difference मिल जाएगा बाकि यहांपे इसमें देखेंगे तो USB charging socket आपको यहांपे देखने को नहीं मिलता है लेकिन इसमें आप देखेंगे तो इसमें यहांपे USB charging socket भी दिया गया है यहांसे अपने smartphone को आप charge कर सकते हैं और switches के गर बात करें तो यहांपे देखेंगे तो इसमें passing switch यहांपे आपको देखने को नहीं मिलेगा बाकि headlame high beam switch, indicator switch और horn को switch दिया गया है दूसरे side देखेंगे तो यहांपे आपको self का button मिल जाएगा यहांपे प्लस देते हैं तो इसका जो switches है थोड़ा सा आप अलग मिल जाएगा यहांपे passing switch एक्ट्रा add कर दिया गया है passing का जो फ्रो है वो आप देख सकते हैं बाकि यहांपे headlame high beam switch यहांपे आपको indicator switch और यहांपे horn को switch मिल जागा है दूसरे साइड अगर आप देखेंगे तो यहांपे आपको start का button मिल जाएगा तो जो इसका switches है वहांपे थोड़ा सा यहांपे difference रखा गया है बाकि हद तक जो features हैं यह दोनों में similar लगबग दी गई है बाकि यहांपे single piece की seat इसमें भी मिल जाती है लंबी सी थोड़ सी पतली दी गई है और यहांपे आपको थोड़ से चौड़े seat मिल जाती है और इसकी भी seat का लेंद आप देख सकते हैं तो features wise यही आपको difference मिल जाता है बाकि अगर mileage की बात करें तो mileage थोड़ा बहुत difference हो सकत है क्योंकि यहांपे HFDX में फोस से ज्यादा mileage मिल जाती है 70 plus MPL तक आराम से मिल जाती है 75 MPL तक ही HFDX मिल जाती है और इसमें भी 70 MPL मिल जाती है बाकि डिपेंड करता है कि आप कैसे रखते हैं कैसे service करा करते हैं तो mileage इसमें भी कम यह ज्यादा होता रहता है बाकि इसके Dimensions की गिरबात करें तो Dimensions में थोड़ा बहुत यहां पर आपको difference देखने को मिल जाएगा यहां पर इसकी जो ground clearance है 165 mm तक देखने को मिलेगी और इसकी जो ground clearance है 168 mm है तो थोड़ी सी ground clearance इसकी ज्यादा है बाकि जो seat height है 790 mm है fuel tank capacity इसमें आपको 9.6 liter के साथ मिल जाती है लेक 15 kg यानि 115 kg तर इसका weight है तो यह भी आपको थोड़ा बहुत weight में difference मिल जाता है तो बाकि pricing की बात करें किस pricing में मिल जाएगी तो pricing में आपको लगबग 9500 पर का difference देखने को मिल जाएगा और pricing में इतना difference कि हुआ है मैंने आपको इस video में बता भी दिया है तो अगर आप HF Deluxe लेते हैं तो इसका जो एक्सम प्राइस उत्तव पदस में है 68,950 यानि 800,950 रुपे तक है जिसकी on-o price 84,500 यानि 84,500 पर तक चलिए गर आप पैसन प्लस लेते हैं तो इसका जो एक्सम उत्तव पदस में है 78,391 यानि की अगर तक है और इसकी जो on-o price है लगबग 95,000 में आपको इतना डिफ्रेंस मिल जाता है बाकी अगर आप एक्जेट ऑंडो प्राइस जाना चाहते हैं तो अपने अजनाजदे की हिरो सोरू पर संपर कर सकते हैं और अगर आप देवरियां से बिलॉंग करते होंगे तो लस्मी मोटर्स पर आके आप एक्जेट ऑंडो प्रा आपको यह डिफ्रेंस मिल जाती है बाकी जितने भी डिफ्रेंस था मैंने आप यह पर इस वीडियो में बता दिया है फीचर स्वाइज देखा जाए तो फो आस ज्यादा इसमें फीटर मिल जाता है क्योंकि इस थोड़ से बेसिक से फीचर मिलते हैं बाकी पहले इसमें ट् आप और मेंटी वीडियो के लिए चैनल को जब सब्सक्राब करेंजेगा थैंके फ्रेंस थैंक्स वाचिंग